Hi guys, welcome back to another video of Accounts Adda. आज तुम्हारे इस चैप्टर को यानी कि rules of debit and credit को समाप्त करने वाले हैं। कल अपन ने ट्रेडिशनल अप्रोच देख ली थी, क्या होती है, उससे रिलेटेड कुछ क्वेश्चनों के टाइप्स भी पढ़ लिए थे। आज अपन उस ट्रेडिशनल अप्रोच को मॉडर्न अप्रोच से जोड़ेंगे और मॉडर्न अप्रोच में ही कुछ क्वेश्चन को अटेम्प्ट करेंगे और देखेंगे कि इन दोनों में से कौन सी अप्रोच ज्यादा बेहतर है और साथ साथ में अकाउंट को बैलेंस करना भी सीखेंगे। आप एक चीज याद रखना, account balancing is one of the most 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 important task of this particular accountancy subject, क्योंकि ज्यादातर लोग इस बैलेंसिंग को ढंग से नहीं समझते और फिर लाइफ टाइम उनको बैलेंसिंग कभी समझ में नहीं आती। तो आज की इस वीडियो के अंदर बैलेंसिंग वाले पार्ट को ध्यान से देख लेना। अच्छा, साथ साथ में तुम्हारे फायदे के लिए अगर तुम बैलेंसिंग वाले पार्ट को रिवाइज करना चाहते हो तो एडिटर महाशय कृपया करके टाइम स्टैम्प में बैलेंसिंग ऑफ अकाउंट करके आप बैलेंसिंग वाले पार्ट को हाईलाइट कर दें, ताकि जब बच्चा जो है ना वो पढ़े तो उसको समझ में आ जाए। ठीक है, तो चलो समय व्यर्थ नहीं करेंगे, जल्दी से शुरू करते हैं। कल की वीडियो के अंदर अपन ने वार्तालाप कर लिया था कि भाई साहब आप लोगों के ट्रेडिशनल अप्रोच क्या होती है। जब ट्रेडिशनल अप्रोच की अपन बात कर रहे थे तो अपन ने तीन प्रकार से डिस्ट्रीब्यूट कर दिया था, पर्सनल, रियल और नॉमिनल। और ये देख लिया था कि पर्सनल का रूल क्या है, रियल का रूल क्या है, नॉमिनल का रूल क्या है। एक बार रिवाइज कर रहे हैं। पर्सनल का रूल था debit the receiver, credit the giver. जो अगर रिसीवर है तो उसको डेबिट कर दो, गिवर है तो उसको क्रेडिट कर दो पर्सनल अकाउंट में। अगर रियल अकाउंट की बात करते हैं उसके अंदर आते हैं assets, cash, bank, building, machinery. और इसका रूल था कि debit what comes in, credit what goes out. Debit अगर आ रहा है तो और क्रेडिट अगर जा रहा है तो। तीसरा और अंतिम अपन ने पढ़ा था नॉमिनल अकाउंट, जो कि खर्चे और कमाई से रिलेट करता था। इसका सिंपल रूल था कि debit all the expenses and credit all the income. समझ में आ गया, क्लियर है। अब ये ट्रेडिशनल अप्रोच चल रही थी, पर चलते चलते इसमें एक दुविधा आ गई। दुविधा ये आ गई कि कई सारी चीजें ऐसी थी जो अपनी पोजीशन होल्ड कर रही थी। मतलब जैसे कैपिटल अपने आप में एक अलग कला है, एसेट अपने आप में इसकी अलग ब्रांच है, लाइबिलिटीज अपने आप में एक अलग है। तो इसने कहा कि भाई तीन खातों में हम एक ही चीज को बार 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 रिपीट कर रहे हैं, तो क्यों ना उस चीज को उठा के एक अलग खाता बना दिया जाए। तो यहां पर आई मॉडर्न अप्रोच, जिसके अंदर तीन नहीं पांच तरीके से अकाउंट को डिस्ट्रीब्यूट किया गया। अब ये पांच तरीके से डिस्ट्रीब्यूट करना मुश्किल नहीं है, कंपैरेटिवली उससे काफी ज्यादा आसान है। आसान इसलिए कह रहा हूं क्योंकि इसके अंदर डायरेक्टली पॉइंट की बात की गई। अब पहले उन पांचों खातों को देखते हैं क्या क्या है। जैसे एसेट का खाता, अरे कहां चला गया, चला गया दूर, आ जाओ। सबसे पहले एसेट का खाता, फिर लाइबिलिटी का खाता, फिर कैपिटल का खाता, रेवेन्यू खाता और एक्सपेंस खाता। तो यानी कि यहां पर्सनल, रियल, नॉमिनल नहीं है, एसेट, लाइबिलिटी, कैपिटल, रेवेन्यू और एक्सपेंस है।
अब यहाँ पर थोड़ा सा आसान हो जाता है हमारे लिए कि कैपिटल है तो क्या करना है, एसेट है तो क्या करना है, लाइबिलिटी है तो क्या करना है, क्योंकि हम टू द पॉइंट पकड़ते हैं। अब इनके कानूनों को समझते हैं। देखो, अगर हम एसेट्स के बारे में बात कर रहे हैं तो इस खाते के अंदर कौन कौन आएगा? मशीन हो गई, बिल्डिंग हो गई, कैश हो गया, बैंक हो गया, यानी कि एक तरीके से ये रियल अकाउंट का ही रेप्लिका है, एक तरीके से रियल अकाउंट को ही रिपीट कर रहा है। तो इसका बड़ा सिंपल है, आप डेबिट कर दो अगर बढ़ रहा है तो, और क्रेडिट कर दो अगर कम हो रहा है। सर मतलब समझाओ, मतलब देखो जैसे मैंने बोला पेड कैश टू श्याम, इसके अंदर पैसा आपके पास से जा रहा है, इसके अंदर पैसा आपके पास से जा रहा है, तो आपके पास पैसा क्या हो रहा है? कम हो रहा है। तो कैश इज एन एसेट जो हमारे पास से कम हो रहा है, और अगर कम हो रहा है तो हमें उसको क्या करना है? क्रेडिट करना है, यानी सिंपल भाषा में क्रेडिट हो गया। अगर हम ट्रेडिशनल अप्रोच से जाते तो यहाँ पर कैश कौन सा अकाउंट होता बेटा? रियल। और रियल का रूल क्या है? Debit what comes in and credit what goes out. तो रियल अकाउंट के हिसाब से भी हमारा पैसा जा रहा है तो हम इसको क्या कर देंगे? क्रेडिट कर। समझ में आ गया? तो पहला जो अकाउंट बोलता है वो बोलता है कि भैया एसेट अगर बढ़ रहे हैं तो डेबिट कर दीजिए, घट रहे हैं तो क्रेडिट कर दीजिए। समझ में आ गया? बड़ा सिंपल है, अभी कुछ क्वेश्चंस करेंगे उससे समझ में आ जाएगा। ठीक है, दूसरा आता है लाइबिलिटी। लाइबिलिटी मतलब रिस्पॉन्सिबिलिटी टू पे, हमें किसी को पैसा चुकाना है, ये जिम्मेदारी। तो भाई अगर लाइबिलिटी आपकी कम हो रही है तो आपको उसको डेबिट करना है, बढ़ रही है तो आपको उसको क्रेडिट करना है। समझो इसको, एसेट और liability they both goes opposite, ये दोनों उल्टे चलते हैं। देखो जैसे यहाँ पर एसेट अगर बढ़ेगा तो डेबिट करना है, जबकि लाइबिलिटी कम होगी तो डेबिट करना है। लाइबिलिटी का बैलेंस एसेट के बैलेंस से अपोजिट चलता है, क्योंकि एसेट होता है ताकत, लाइबिलिटी होती है कमजोरी, तो ये दोनों एक दूसरे के विपरीत हैं। ठीक है, इसी क्वेश्चन के अंदर अगर हम बात करें तो paid cash to Shyam, Shyam को पैसे देने हैं, आपने श्याम को पैसे दिए तो एक तो पैसा जो आपका एसेट है, एक श्याम ये आपकी एक तरीके से लाइबिलिटी है। लाइबिलिटी कैसे है कि भाई पहले इसको पैसे देने थे, तो आपने जब श्याम को पैसे दे दिए तो क्या आप अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो गए? बोलो हाँ या ना। जैसे ही आपने श्याम को पैसे दिए वैसे ही क्या आप अपनी जिम्मेदारी से मुक्त हो गए? बोले हाँ सर बिल्कुल हो गए। तो आपकी लाइबिलिटी क्या हो गई? कम हो गई। तो कम होने की वजह से हमने क्या कर दिया, उसको डेबिट कर दिया। देख लो कम हो गई तो डेबिट कर दिया, यानी हमारा श्याम जो होगा वो क्या होगा? डेबिट। देखो इससे वही जैसे अपन ने पिछली बार journal entry बनाई थी ना, वही एंट्री बना देता हूं। देखो हमने बोला एक तो कैश है, एक श्याम है।
श्याम जो है ना वो लाइबिलिटी के खाते में डाल रहा हूं मैं, इसको मैं एसेट के खाते में डाल रहा हूं। ये जो है ये बढ़ रहा है इसलिए इसको कर देते हैं डेबिट, ओ पे कम हो रहा है तो इसलिए इसको कर देते हैं क्रेडिट, और ये जो है ये भी कम हो रही है पर क्योंकि ये लाइबिलिटी है तो इसलिए इसको कर देंगे डेबिट। तो जनरल एंट्री क्या बनेगी आपकी, Shyam account to cash account, Shyam account debit to cash account, जो भी अमाउंट हो वो यहां पर आपको लिख देना है। समझ में आ गया, क्लियर है? एक चीज याद रखना बेटा, journal entry के साथ एक नीचे एक्सप्लेनेशन उसकी लिखते हैं अपन। क्या लिखते हैं? एक्सप्लेनेशन जिससे लिखते हैं, जिसको अपन बोलते हैं नरेशन। क्या बोलते हैं? नरेशन। अब कोई आपसे पूछे नरेशन क्या है, नरेशन का मतलब होता है कि कोई बेवकूफ व्यक्ति, ऐसा व्यक्ति जिसमें अकल थोड़ी कम है, या ऐसा व्यक्ति जो समझदार थोड़ा कम है, वो अगर ये पढ़े श्याम टू कैश तो वो इससे क्या समझेगा? Shyam to cash, Shyam to cash, Shyam to cash. Non commerce student क्या समझेगा? सर कुछ भी नहीं समझ पाएगा, उसको क्या पता है शाम को डेबिट करने के पीछे मेरा लॉजिक क्या है। तो उसको समझाने के लिए हम यहां ब्रैकेट में लिख देते हैं हमारा मकसद क्या, पेड कैश टू श्याम। ठीक है, ये जो नीचे लाइन होती है ये खाने में नमक की तरह काम करती है। नमक का मतलब क्या है कि सर नमक तभी दुखेगा जब नहीं होगा, अगर होगा तो उसकी जानकारी कोई नहीं लेगा। मतलब अगर आपने नरेशन लिख दिया है तो क्या लिखा है इससे फर्क नहीं पड़ेगा, पर अगर आप नरेशन नहीं लिखोगे तो उसकी कमी जरूर आपके एग्जामिनर को दिखेगी और वो आपके नंबर काट लेगा। अब एक चीज समझना, नरेशन हमेशा पास्ट टेंस में लिखी जाती है, तो आप चाहें तो इसको बीइंग करके लिख देंगे तो आपको, अ, क्या कहते हैं ग्रामर की मिस्टेक होने के चांसेस काफी ज्यादा कम हो जाएंगे। ठीक है, तो और try to use being in the narration, तो आपका बहुत बेहतर आंसर आएगा। ठीक है, तो दो चीजें समझ ली। मॉडर्न अप्रोच में एसेट अकाउंट कहता है कि भैया डेबिट कर दो अगर बढ़ रहा है तो, क्रेडिट कर दो अगर कम हो रहा है। लाइबिलिटी अप्रोच इसकी जस्ट अपोजिट है। आगे बढ़ते हैं दूसरे तो तीसरे खाते की तरफ, जो कि है कैपिटल। अब कैपिटल के खाते को आप सभी जानते भी हैं, पहचानते भी हैं, और कैपिटल क्या होता है ये भी हम सबको पता है। तो अगर कैपिटल कम हो रही है तो आप उसको डेबिट कर देंगे, कैपिटल बढ़ रही है तो आप उसको क्रेडिट कर देंगे। जैसे मैं यहां पे एक एंट्री लिखूं, Ram started business B U S I N E S S with cash पचास हजार रुपए। मैंने पचास हजार रुपए लगा के धंधा शुरू करा, तो बेसिकली आप सभी जानते हैं इस पूरे प्रोसेस को क्या बोलते हैं, जब पैसा लगा के धंधा शुरू किया जाता है तो कैपिटल।
तो मुझे एक चीज बताओ कि जब राम ने धंधा में पैसा लगाया पचास हजार रुपए, तो अगर मैं बिजनेस हूं, मैं क्या हूं, मैं फर्म हूं, तो मेरे पास तो राम ने पैसे दिए ना मेरे को, मेरे पास तो वो पैसा आया। राम ने पचास हजार रुपए लगा के धंधा शुरू करा, तो राम ने पचास हजार रुपए बिजनेस में लगाए, तो क्या हुआ, वो पैसा बिजनेस के पास आया। तो जब पैसा बिजनेस के पास आया तो बिजनेस की कैपिटल बढ़ गई, इसलिए हम कैपिटल को क्या करते हैं, क्रेडिट करते हैं। क्यों? क्योंकि वो बढ़ रही है। आप देख रहे हो, एक कैपिटल भी एक तरीके की लाइबिलिटी ही है, कैपिटल भी एक तरीके की लाइबिलिटी ही है, क्योंकि मालिक को पैसा चुकाना पड़ेगा ना वापस। सिमिलरली कभी-कभी क्या होता है, हमारा बंदा है ना पैसा निकाल के ले जाता है, इच्छा करके उसकी यार जरूरत पड़ गई मेरे को, ड्राइंग कर ली या कुछ हो गया, तो उस पर्टिकुलर कंडीशन में हमें क्या करना पड़ेगा, डेबिट करना पड़ेगा। अब यहीं से एक और चीज समझो, हमने बोला कि वो पैसा निकाल के ले गया, तो जब व्यक्ति पैसा निकाल के ले जाता है पर्सनल यूज के लिए तो उसको क्या बोलते हैं, ड्राइंग बोलते हैं। और इसलिए ड्राइंग अगर आपको कहीं देखने को मिलेगी तो ड्राइंग से कैपिटल कम होती है, इसलिए हम ड्राइंग को भी क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे। समझ में आ गया? ये सारी चीजें एक दूसरे से लिंक है, समझोगे तो। देखो अब इसकी अगर एंट्री पोस्ट करने की बात करें तो यहाँ क्या हो रहा है, कैपिटल है और कैश है, तो दो चीजें यहाँ निकल कर आई, एक थी कैपिटल, एक था कैश। कैपिटल बढ़ रही है इसलिए उसको डेबिट कर दिया अपन ने, ओ क्रेडिट कर दिया अपन ने, और कंपनी में कैश भी बढ़ रहा है तो कैश बढ़ रहा है, कैश एक एसेट है, एसेट बढ़ रहा है तो उसको क्या कर देंगे, डेबिट। देखो अगर मुझसे पर्सनली पूछोगे ना तो मैं कहूंगा कि भाई ट्रेडिशनल अप्रोच ज्यादा बेहतर है, क्योंकि वो थोड़ी कंफ्यूजिंग कम हो जाती है। जबकि यहां पर क्योंकि डायरेक्ट वर्ड्स आ जाते हैं तो प्लस माइनस ऊपर नीचे किसी को बढ़ाना कम करना, इसमें थोड़ा सा कंफ्यूजन ज्यादा बढ़ जाता है मेरे अकॉर्डिंग। बाकी तुम्हारी जो श्रद्धा हो वैसा तुम कर सकते हो, ठीक है। तो इसकी journal entry बन जाएगी कैश टू कैपिटल, हमेशा ध्यान रखना कैश टू कैपिटल। आप जब भी journal entry करो तो एक चीज को अपने दिमाग में बिठाना, अरे मैं तुमसे बोल रहा हूं सुन, कि हम लोग है ना हमेशा फर्म के पर्सपेक्टिव से देखेंगे, ना कि पर्सनल परफेक्ट पर्सपेक्टिव से, ठीक है। यानी कि फर्म क्या होगी, क्या करेगी, कैसा सोच रही होगी, हमारी कंपनी क्या कर रही होगी, कंपनी को एक आदमी मानो, आपकी journal entry कभी खराब नहीं। चलिए चौथे अकाउंट पकड़ते हैं, इसको हम बोलते हैं रेवेन्यू अकाउंट। ये एक तरीके से आ, मैं कहूं तो आपके नॉमिनल अकाउंट का रेवेन्यू वाला पार्ट है। अपन ने नॉमिनल अकाउंट पढ़ा था ना, कहाँ पीछे होगा ना, यहाँ पर कहाँ गया, ये रहा। इसमें था ना कि डेबिट कर दो एक्सपेंस को, क्रेडिट कर दो आप इनकम को, तो इसका ये वाला पार्ट है ये, ठीक है। तो रेवेन्यू अकाउंट क्या कहता है, रेवेन्यू अकाउंट जनाब ये कह रहा है कि आप डेबिट करेंगे अगर कम हो रहा है तो, और क्रेडिट करेंगे अगर बढ़ रहा है। डेबिट करेंगे अगर कम हो रहा है तो, और क्रेडिट करेंगे अगर बढ़ रहा है तो। Same goes with this, same चल रहा है, दोनों में कोई भी चेंज नहीं। एक बार देख लो कि अगर किसी प्रकार के रेवेन्यू में गिरावट आ रही है तो हम उसको क्या कर देंगे, डेबिट कर देंगे, यानी कि एक तरीके से लॉस हो रहा है तो उसको डेबिट कर देंगे, और प्रॉफिट हो रहा है तो उसको हम क्रेडिट कर देंगे। समझ में आ गया? एक्सपेंस के बारे में, एक्सपेंस रेवेन्यू का अपोजिट चलेगा पूरा का पूरा, तो आपने डेबिट कर दिया अगर खर्चे बढ़ रहे हैं तो, और क्रेडिट कर दिया अगर खर्चे कम हो रहे हैं तो। खर्चे कम होने का मतलब है थोड़ा सा फायदा हो रहा है, तो कहीं ना कहीं ये फोकट में बनाए गए ही खाते हैं, ये दोनों एक तरीके से एक ही बात रिफ्लेक्ट कर रहे हैं। समझ में आ गया? इजी है, सिंपल है ना, कितना आसान है। अगर मैं कुछ क्वेश्चन आपसे करवाऊं तो देखो, अपन ने ना पिछली क्लास में जब अपन ने ट्रेडिशनल अप्रोच करी थी, दो तीन एंट्रीज की थी, जैसे Naresh commence business with cash, purchase furniture for cash, ठीक है, बोरोड फ्रॉम नरेश, इस तरीके के दो तीन एंट्रियाज करी थी, एंट्रियास एंट्रीज करी थी। तो उन एंट्रीज को अपन अब मॉडर्न अप्रोच से करते हैं, तो देखते हैं क्या बेहतरीन सा रिजल्ट आएगा या क्या उसमें बदलाव आया, ताकि आपको यह भी क्लियर हो जाए कि आपको ट्रेडिशनल अप्रोच पकड़नी है या मॉडर्न पकड़नी है। कुछ भी पकड़ो, बात एक ही है। मैं अपने सामने यहाँ एंट्रियाज निकाल लेता हूँ मेरे नोट्स से। आप सभी को नोट्स चाहिए तो डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल का। Go and get the notes right now. Okay, Dinesh started business with cash. Dinesh started business with cash पांच लाख, ठीक है, करें इसका। देखो दो चीजें आई यहां पर, एक तो आया कैपिटल और एक आया बेटा आपका कैश। कैश एक एसेट है और धंधे में कैश आ रहा है तो इंक्रीज हुआ तो हमने इसको कर दिया डेबिट, और कैपिटल तो अपने आप में एक खाता है, कब कैपिटल लगाई तो कैपिटल बढ़ रही है, कैपिटल बढ़ती है तो उसको करते हैं डेबिट, तो एंट्री हो गई आपकी क्रेडिट भाई, एंट्री हो गई आपकी कैश टू कैपिटल। समझ में आ गया क्या? इजी है, आसान है, ठीक है। आप इसको पर्सनल अकाउंट रियल नॉमिनल से करोगे तो भी बात वही है, ये पर्सनल में आ जाएगा, ये रियल में आ जाएगा, ठीक है। अगला करें, ये भाई जाना मत जा, ऐसे कर लेंगे। Borrowed from Naresh, borrowed from Naresh, इसका सबसे बड़ा डेफिसिट पता है क्या है? किसी व्यक्ति विशेष के नाम को हमें लाइबिलिटी या एसेट में कैटेगराइज करना पड़ता है। अगर उससे हम पैसे ले रहे हैं तो वो हमारे लिए लाइबिलिटी है, दे रहे हैं तो वो हमारे लिए एसेट बन जाता है। बस ये थोड़ा सा सोचने वाली बात आ जाती है। अब नरेश से पैसे लिए हैं तो एक तो कैश होगा और एक नरेश होगा।
अब नरेश से हमने उधार लिया है तो नरेश हमारी एक तरीके से लाइबिलिटी टू पे है, ठीक है। और ये आपका हो गया कैश, कैश हमारे पास आ रहा है, इन हो रहा है, तो इसको कर देंगे डेबिट। एंड सिमिलरली लाइबिलिटी बढ़ रही है तो उसको कर देंगे क्रेडिट। तो एंट्री क्या बन गई, कैश टू नरेश। ठीक है, एक और करें, परचेज्ड फर्नीचर कॉस्टिंग तीस हजार रुपए from Raju furniture house for cash. Cash में राजू फर्नीचर हाउस से फर्नीचर खरीद लिया तीस हजार रुपए का। क्योंकि कैश में खरीदा है तो हमें कोई मतलब नहीं है, राजू से खरीदा है, साजू से खरीदा है, राम से खरीदा है, मोहन से खरीदा है, कोई फर्क नहीं पड़ता। कैश में खरीदा है तो एक तो आ गया कैश, क्या खरीदा है, सब फर्नीचर खरीदा है, तो हमारे पास एक है फर्नीचर, एक है कैश। अब देखो अपन बिना अकाउंट बनाए, बिना ये लिखे डायरेक्ट करते हैं, हमारे पास क्या आ रहा है, फर्नीचर आ रहा है, तो फर्नीचर करा डेबिट, क्या जा रहा है, कैश जा रहा है, तो फर्नीचर टू कैश। कितना आसान होगी journal entry बनाना, आसान है। एक और कराऊं, एक और करते हैं। देखो अब हम बिना उसके भी कर सकते हैं। कल एक क्वेश्चन, मतलब कल एक ऐसा क्लास ले लेंगे अपन जिसके अंदर अपन दो तीन क्वेश्चन उठा लेंगे जिसको अपन इसी तरीके से सॉल्व करेंगे और तुम्हारा journal entry का काम भी मेजरली हो जाएगा इसी में। ठीक है, आ, क्या करें, क्या करें, कोई बढ़िया सा। ठीक है, purchase furniture from Delhi safe, purchase furniture from Raju लेते चलो, राजू फर्नीचर हाउस। अब यहाँ पर कहीं भी ये नहीं लिखा है कि कैश में खरीदा। अब कैश में अगर नहीं लिखा तो ये ढूंढो नाम लिखा है क्या। देखो कैश एक बाय डिफॉल्ट टर्म है, लिखा है कैश में तो अच्छी बात, नहीं लिखा कैश में तो ढूंढो भाई, अगर कैश वर्ड नहीं है तो सामने वाली पार्टी का नाम होगा, अगर पार्टी का नाम भी नहीं है, कैश भी नहीं है, तो भी बाय डिफॉल्ट कैश माना जाता है। इसमें क्योंकि पार्टी का नाम है तो अपन इसको पकड़ लेते हैं। देखो दो चीजें इसमें निकली, एक तो फर्नीचर खरीदा है, अब कैश में नहीं खरीदा तो उधार में खरीदा है, उधार में खरीदा है तो किससे खरीदा है, राजू फर्नीचर से खरीदा है। ठीक है, क्या आया हमारे पास फर्नीचर, क्या गया, कुछ भी नहीं गया, तो कुछ नहीं गया तो जिम्मेदारी बन गई। किसकी जिम्मेदारी बन गई कि राजू को पैसा चुकाना है, तो राजू फर्नीचर की जिम्मेदारी हमारी बन गई, furniture to Raju furniture account. ठीक है, समझ में आ गया। तो ये बहुत आसान तरीका है चीजों को करने का। क्लियर हो गया। चलो अब बैलेंस ऑफ अकाउंट के बारे में बात करते हैं कि अकाउंट का बैलेंस कैसे बनाते हैं। देखो एक चीज समझना, अपन ने मॉडर्न अप्रोच कर ली, ट्रेडिशनल अप्रोच कर ली, इन दोनों अप्रोचों में अगर फंडामेंटली चले तो ज्यादा कुछ बड़ा डिफरेंस नहीं है, बस आपकी शुरुआत का जो पहला सीढ़ी है ना उसका डिफरेंस है।
अब जैसे अपन धीरे धीरे जैसे अभी अपन ने बनाना सीखा ना कैसे फर्नीचर राजू हो गया, ठीक है, फर्नीचर टू कैश भी अपन ने फटाक से कर लिया बिना ये सोचे कि ये कौन से खाते का है। तो धीरे धीरे जैसे आप करने लगोगे इनको तो आप फंडामेंटली ट्रेडिशनल अप्रोच ले रहे हो या फिर मॉडर्न अप्रोच ले रहे हो, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, वो सब खत्म हो जाएंगे। आज अगर मुझसे पूछो एक कक्षा बारहवीं पास करे हुए किसी बच्चे से पूछ लो, वो बोलेगा यार मैं तो कर लेता हूं, ऐसे हो जाता अपने आप ही, ठीक है ना। तो क्यों हो रहा है वो? क्योंकि हम बार बार उसकी प्रैक्टिस कर रहे हैं। तो practice makes a man perfect, women too. तो इसलिए प्रैक्टिस ज्यादा करो। प्रैक्टिस करने के लिए notes चाहिए, वो चाहिए, प्रैक्टिस पेपर मिल जाएंगे डिस्क्रिप्शन में, चले जाना, परेशान मत हो। चलिए अब अपन बात करते हैं एक अकाउंट को बैलेंस कैसे किया जाता है। अब मतलब क्या है, पहले इसकी थोड़ी ब्रीफिंग समझो, ठीक है, क्योंकि ये तुम्हारे टीएस ग्रेवाल में यहां पर दिया हुआ है तो मैं कुछ नहीं कर सकता हूं, पर कोई बात नहीं, यहां पर दिया हुआ है तो हम कर लेते हैं। अकाउंट को बैलेंस करने का मतलब क्या है पहले उसको समझो। जैसे मैं एक सिंपल सवाल से इसको क्लियर करूंगा। मैं दो चीजें बोल रहा हूं, परचेज फर्नीचर फ्रॉम राम चालीस हजार, एंट्री करें इसकी, फर्नीचर खरीदा राम से, फर्नीचर आया है तो हमने लिखा फर्नीचर अकाउंट डेबिट, किससे खरीदा है, कैश नहीं है तो उधार में खरीदा, तो लाइबिलिटी बन गई राम की। एक एंट्री हुई आपकी ये। दूसरा मैंने बोला paid to Ram thirty five thousand rupees, Ram को पैसे दे दिए, फर्नीचर खरीदा है तो कुछ दिनों बाद पैसे भी दोगे, तो यहां पर एक तो कैश हुआ, एक राम हुआ। कैश हमारी जेब से गया है तो टू कैश, कैश क्रेडिट हो जाएगा। और राम एक लाइबिलिटी थी जो खत्म हो गई है काफी हद तक, तो वो डेबिट हो। पर अभी मेरा एक सवाल है आपसे, ये बताओ कि अभी राम को कितना पैसा और देना है, अभी मुझे राम को कितना पैसा और देना है। आप बोलोगे सर ये तो बड़ा आसान है, चालीस हजार का फर्नीचर खरीदा, पैंतीस दे दिए, पांच बाकी। तो मुझे एक चीज समझाना, हम ये कैसे बता पाए? आप बोलोगे साहब देखकर, और क्या है, कैसी बेवकूफ वाली बातें कर रहे हो। अब अगर मैं कहूं कि इनके बीच में हजारों लाखों ट्रांजेक्शन आ गए तो क्या करोगे? आप बोलोगे साहब तो ढूंढना थोड़ा मुश्किल हो जाएगा। अच्छा ये भी सोचो, इसके साथ साथ राम से हमने कुछ और ट्रांजेक्शन भी करे, कभी और फर्नीचर खरीद लिया, कभी थोड़ी पेमेंट और कर दी, कभी और कुछ खरीद लिया, कभी कुछ पेमेंट और कर दी, तो क्या देखकर ये पता लगाना, ढूंढकर पता लगाना प्रैक्टिकली पॉसिबल होगा कि राम से कितना बकाया रह गया है, कितना आ गया है? आप बोलोगे साहब नहीं। तो यहां पर अकाउंट बहुत जरूरी हो जाता है।
कैसे जरूरी होता है, एक फंडामेंटली कॉन्सेप्चुअल चीज समझा रहा हूं, उसको समझना। लेजर पोस्टिंग करते समय इस अकाउंट को बहुत डिटेल में समझेंगे। और अभी इसका फंडामेंटल समझो। फंडामेंटल मतलब logic behind balancing of an account. बहुत आसान है। देखो ये मैं अकाउंट बना रहा हूं, पीछे बहुत बेहतरीन तरीके से बनाऊंगा। मैंने इसका नाम रख दिया राम, ठीक है। अब चलो इतना बनाए ये तो ढंग से बना लेते हैं। डीपा डीपा पे चलता है। डीपा मतलब date particular amount, date particular amount. कुछ अकाउंट पापा फॉर्मेट पे चलते हैं, पर्टिकुलर अमाउंट पर्टिकुलर अमाउंट, पर ये डीपा डीपा पे चलता है। डीपा डीपा मतलब डेट पर्टिकुलर एंड अमाउंट, ठीक है। इसके बीच में कुछ और भी आता है, लेजर फोलियो, जनरल फोलियो, वो भी बताएंगे डिटेल में बाद में, अभी इतना ज्ञान नहीं लेने का, ठीक है। अपन मेन मेन पकड़ते हैं। अब देखो जब हमने राम से बात करी तो जब राम से फर्नीचर खरीदा तो हमने राम को क्रेडिट कर दिया कितने से, चालीस हजार रुपए से। अब मेरी बात को समझना है, अगर मेरी कंपनी है तो क्या मैं बार बार लिखूंगा गौरव जैन की कंपनी, गौरव जैन ने आज ये किया, गौरव जैन ने आज वो किया, गौरव जैन ने आज ऐसा किया, गौरव जैन ने आज वैसा किया, नहीं लिखूंगा। मुझे पता है मेरा नाम क्या है। गौरव जैन ने आज दस हजार ग्लास खरीदे, तो क्या हुआ भाई, मैं ये लिखूंगा ना यार दस हजार ग्लास खरीदे फलाने चंद से, तो जिससे खरीदे मैं उसका नाम लिखूंगा, मेरा नाम क्यों लिखूंगा, मेरी तो कंपनी खुद की है। इसी प्रकार से जिसका अकाउंट होता है हम उसका नाम मेंशन कभी नहीं करते, हम दूसरे व्यक्ति का नाम मेंशन करते। किसका, इसका अपोजिट। तो राम से चालीस हजार में हमने फर्नीचर खरीदा, तो हम फर्नीचर, राम देखो राम क्या हो रहा है, क्रेडिट, तो राम के खाते को भी आप क्रेडिट में ही लिखोगे, यही लिखोगे, पर नाम बदल दोगे, राम की जगह क्रेडिट में क्या लिख दोगे, इधर फर्नीचर लिख दोगे। और क्रेडिट का प्रीफिक्स अकाउंट में लगता है, प्रीफिक्स मतलब लिखने का तरीका है बस कि भाई चालीस हजार का हमने फर्नीचर खरीदा। सिमिलरली जब राम को पेमेंट करी तो यहां राम डेबिट हो रहा है तो डेबिट साइड लिखेंगे, पर लिखेंगे क्या, टू कैश, तो इधर का प्रीफिक्स होता है टू, ठीक है। अब इधर लगा रहे हैं, इधर नहीं लगाएंगे तो अच्छा नहीं लगेगा, बुरा मान जाएगा, तो इसलिए इधर बाय लगा रही है। ये कितना हो गया, पैंतीस। अब देखना हमारा अकाउंट खुद बताएगा कि राम को पांच हजार रुपए और देने हैं। कैसे बताएगा, देखो हम क्या कर रहे हैं, हम यहां बैलेंस कर रहे हैं। बैलेंस कैसे करते हैं समझना, एक लाइन ऊपर दो लाइन नीचे, दोनों तरफ का टोटल करो। इधर का पता है चालीस आ रहा है, इधर का पैंतीस, तो जो ज्यादा आ रहा है उसको हमने दोनों तरफ लिखा, जो ज्यादा आ रहा है उसको हमने दोनों तरफ लिख दिया। सर ज्यादा वाला क्यों लिखा, क्योंकि बैलेंस कर रहा है ना, बैलेंस क्या है, बैलेंस ज्यादा वाला बैलेंस है, हम कोई चीज हटा नहीं, माइनस नहीं कर सकते, जोड़ तो सकते। अब भाई इधर तो चालीस था तो लिख दिया, इधर पैंतीस था तो हमने यहां लिखा साहब टू बैलेंस रह गया है पांच हजार रुपए का। क्या है, टू बैलेंस रह गया है पांच हजार रुपए का। इस बैलेंस को हम लिखते हैं सीडी नाम से, सीडी को बोलते हैं कैरी डाउन। कैरी डाउन का मतलब होता है कि हम जो है ना इसको नीचे, नीचे लेके जाएंगे, नीचे मतलब बाकी है, हिसाब बाकी है, नीचे लेके जाएंगे मतलब अगली बार यूज करेंगे, ठीक है। और यहां हमारी किताबें हो गई बंद। अब आप एक सवाल पूछेंगे, सर किताबें बंद होने का मतलब क्या होता है? किताबें बंद होने का मतलब है, देखो ऐसा तो होगा ना कि यार राम है, पिछले साल सामान खरीदा था, इस साल तक पेमेंट चल रही, दो साल पहले सामान खरीदा था, इस साल तक पेमेंट चल रही, ऐसा प्रैक्टिकली पॉसिबल है। जो रेगुलर कस्टमर होते होता है उनके साथ, जैसे जेठालाल और अब्दुल का हिसाब चलता रहता पिछले साल का, पिछले महीने का चलता रहता है हिसाब। उसी प्रकार से हमारी जो किताबें हैं वो इकतीस मार्च को बंद हो जाती। तो इकतीस मार्च तक अगर किसी व्यक्ति का बकाया पेमेंट रह गया है तो हम उसको एज अ बैलेंस छोड़ देते हैं कि भाई इसका पेमेंट इतना रह गया। अब समझना ज्यादा किस तरफ लिखा हुआ था, इस तरफ हमने तो यहां बस खाते को बैलेंस करने के लिए बरा, बराबर करने के लिए हमने यहां पर लिखा है, ठीक है। तो अब समझना मेरी बात को, जब अगला साल होगा तो हम इस बैलेंस को उठा के वापस लिखेंगे कि भैया पांच हजार रुपए इसी तरफ का है, बाय बैलेंस बीडी। बीडी का मतलब क्या है? ब्रॉट डाउन। ब्रॉट डाउन का मतलब क्या है? हम ऊपर से जनाब लेकर आए हैं इसको। क्यों लेकर के आए हो भाई ऊपर से? ऊपर से इसलिए लेकर आए थे क्योंकि इसका हिसाब बाकी रह गया था और साल खत्म हो गया था, तो इसका बैलेंस यहाँ कैरिड डाउन, यहाँ से ही बैलेंस पड़ा हुआ था तो हम उठा के वापस ले आए और हमने यहाँ पर बैलेंस छोड़ दिया। अब ये करने का एक लॉजिक और है। लॉजिक क्या है साहब? साल दर साल बीतते जाएंगे, इसका खाता बढ़ता जाएगा, तो हम बार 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 सबको कैलकुलेट करने से बेहतर है हर साल हमने क्या करा है, कैलकुलेशन लगा दिया। अब समझना, अब अगर मैं आपको बोलूं कि नए साल में आपको बस पता है कि राम को पांच हजार देने हैं, तो क्या इसके अलावा कोई एडिशनल इंफॉर्मेशन आपको चाहिए होगी क्या कि चालीस थे पैंतीस दिए? नहीं चाहिए। मेरे को बस इतना पता है कि राम को पांच हजार देना है तो मैं पांच हजार उसको दे दूंगा। तो इसी का मतलब यह है कि हमने यहां ऊपर का ट्रांजेक्शन करा, करने से जो फाइनल रिजल्ट साल के अंत तक निकला उसको हमने लाके वापस यहां पर छोड़ दिया। ये जिस तरफ ज्यादा है उसी तरफ लिखा है, देख लो इधर ही चालीस या पैंतीस था, इस तरफ ज्यादा था तो हमने यही लिखा है। बस यहाँ बैलेंस करने के लिए बता दिया कि भाई पांच हजार का एक्स्ट्रा बैलेंस है जो कि कम पड़ रहा है यहाँ पर, जो अपन ने उठा के यहाँ रख दिया। समझ गए? ये कहलाता है अकाउंट का बैलेंस। ये आपको बार बार नहीं कई बार करना पड़ेगा, ठीक है ना, कई बार करना पड़ेगा, ये ध्यान रखें। एक और जरूरी बात कक्षा एंड करने से पहले, जो भी आपके रेवेन्यू और एक्सपेंस के अकाउंट होते हैं उनको कभी बैलेंस नहीं किया जाता। जो भी खर्चा होगा ना उसका बैलेंस नहीं होता। पिछले साल का दस हजार खर्चा है वो अभी तक पड़ा हुआ है, ऐसा नहीं। खर्चा कभी बैलेंस नहीं होता। खर्चे का बैलेंस पी एंड एल के खाते में जाता है। किसके खाते में जाता है? पी एंड एल के खाते में, प्रॉफिट एंड लॉस के खाते में। दस हजार का एडवर्टाइजमेंट करा तो एडवर्टाइजमेंट को पड़े नहीं रखूंगा मैं, मैं दिखा दूंगा कि भाई ये मेरा प्रॉफिट एंड लॉस के खाते में चला गया, ठीक है। अभी अगर आपको पूरी तरीके से समझ में नहीं भी आया हो तो उससे कोई फर्क नहीं पड़ रहा है। आप बस ये देखो कि आपको फंडामेंटल समझ में आया क्या।
कि बैलेंस क्यों करते हैं, करने का लॉजिक क्या है, इधर कम वाली साइड क्यों लिखते हैं, उसको अगले साल ट्रांसफर क्यों करते हैं, बस इन लॉजिक्स को अगर आपके दिमाग ने हरी झंडी दे दी है तो ये मान के चलिए कि आपको पूरी अकाउंटेंसी बहुत आसानी से आ जाएगी, क्योंकि यही वो चीजें हैं जो कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं। ठीक है, समझ में आ गया, क्लियर है? चलो तो मेरे हिसाब से आज की कक्षा के लिए इतना काफी है। अब आप टेंशन में ज्यादा ना आए, इसलिए कल हम एक क्वेश्चन कर लेंगे, बहुत बढ़िया सा, बहुत शानदार सा, दस बीस एंट्री कर लेंगे, जिसको हम करना सीखेंगे कि कैसे journal entry में पोस्टिंग करी जाती है। चलिए मिलते हैं आप लोगों से अगली वीडियो के साथ। कोई दिक्कत को परेशानी है तो जरूर बताएं। इस चैप्टर के notes आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएंगे, तो go and enjoy that. Till then keep on watching.